आज के व्लोग में आपको दिखाऊंगा थोर की आज सेकिंड वेक्सिन होनी है जो 60 मतलब 45 डेज के बाद जो सेकिंड वेक्सिन होती है 21 डेज के गैप के बाद वो वेक्सिन होनी है आज इसकी 18-1 जो बूस्टर लगना इसको तो अभी चल रहे हैं वेट के पास और वहाँ ज वेक्सिन लग रही है और थोर यह बैठा थोर है इसकी पपी वाइटिंग के आदत जादा वो उसकी ट्रेनिंग में चल रही है इसकी उसको मैं कंट्रॉल में करूंगा चलों आजाके मिलते आपको तो थोर का सेकिंड यह जो फॉस्टर था यह लग चुक है थोर के और अब हम घर की साइट जाने लग रहे हैं मैं व्लोग क्यों नहीं कर पाया है वोस्पिटल के अंदर क्योंकि एक तो मैं बिल्कुल भी टाइम ने मिला क्योंकि जो वैक्सीन लेकर आनी थी जैसे मैं शौप से लेकर आया है वैक्सीन आपने बिलूल जल्दी से जल्दी उसको अंदर वह जो आइस क्यूब्स होते ना आइस क्यूब्स के साथ दिया था ताकि वह खराब ना हो और यह रात थोर आज थोर का वैक्सीनेशन कार्ड भी बन चुका है दिखाता हूं मैं आपको और फिर आगे बाकी सारे इसको दिखाऊंगा खोल के दिखाऊंगा आपको ब दो दिन बाद यह ब्लोग कंटीन हो रहा है ऐसा क्यों हो रहा है वह मैं आपको वीडियो के लोग के लास्ट में दिखाऊंगा तो अब बात करते हैं थोर की सेवंटीन को वैक्सीन करा दिया हमने सेगिड वाली जो वैक्सीन होती है वह 18-1 बूस्टर बोलते हैं उसे लोग है उसमें मैंने आपको दिखाया था जो हमारे यहां पे वेडिनरी होस्पिटल है इसार में और यह चीज़ की खाऊचा प्रिबला है किसका है किसका थोर गाप तो यह हमारे थोर्ड रोट वाईल का वैक्सीनेशन कार्ड है तो इसमें मैंने सबसे पहले देखा जो प कपड़ा वो पॉच्चा मारते होंगे ना मेंट जैसे पॉच्चा मारते है तो पॉच्चा पगे रहता है यह मैं को मिलेगते है गाल डोग बड़ने का इसलिए कर रहा है असलिकी इसका बढ़े जब दिखेगी पॉपुलर डोग ब्रीटिंग हर्याना भी बचा रखे इसम दिखा दूआ जैसे मैं आपको बता तों बास इसकी डिवर्मिंग होई थी एट पोई इसकी लास्ट दिवर्मिंग और अब 15 बार इसकी नेक्स्ट होएगी वापिस तो यह वैक्सिनेशन कर रिकॉड इसका थोर का वैक्सिनेशन इसकी पहली 26 को 27 को ही है और जो अभी नेक पैल रेबीज का इंजेक्शन लगेगा और 17 से 21 बाद इसका जो सेट बूस्टर हो लगेगा तो मतलब की इसका इन यह वेक्सिनेशन थे थी वैक्सिनेशन इनिए पहले बता था मैं रिकॉड क्यों नहीं कर पाया क्योंकि उसका रीजन मैंने पहले वीडियो में बता रखा तो अब जो कई सारे दोस्तों ने यह कमेंड करी थी रिकमेंड कर रहा था तो यह रहा है तो इसकी वैक्सीन हो चुकी है देखो आप लोगों को भी बड़ा लग रहे हैं और इसका वेट भी तीन-चास दिनों इसका साथे तो जो कमेंट्स में कई सारे दोस्तों ने यह कहा है कि थोर की हमने फूल डेट देखनी है तो वो वीडियो पर काम चल रहा है वो मौस्ट प्रोवैबली कर ला जाएगी वीडियो तो जिसमें सारे इसकी पूरे दिन की जो डाइट और मैं कवर कर दूँगा वो सारी चीज़ आजेंगी और अब मैं बताता हूं कि मेरे को दो दिन का गैप क्यों लगा बीच में आप देख सेकते हैं मेरा रूम और स्टूडियो कंभाइन ना चाहरा हूं इसमें और इसमें कई सारे छोटे-छोटे बाच का टुकड़ा ले लेते हैं को कोई लॉलिज नहीं होती उसमें दो डबे पानी दाल दिये जो पैट शोप वाड़े दे रहते हैं दो दौई दाल दी उनको यह नहीं पता क्लोरीन की कितना डालना है और वह ब्लू कलर की को जो एंटी इचिंग जो होती है दुआ होती जब यह इसके दुआ होती है वह डाल देते हैं बहुत पता कि कितनी डालने कितनी नहीं वह इतना से ले ले लेंगे और उसके अंदर 10 मचलिया डाल देंगे और फिर कहेंगे कई तो ऐसे शेयर के बच्चे हैं कि वेटवेजियां हमें वही दालते कि फिल्टर वगेरा और और फिर एयर स्टोन डालते फिर वो कहते हैं कि दो दिन तो मस्री चलती है तीसर दिन फिर मर जाती है तो किसी को कोई जाता नोलेज नहीं अपने यहां पर आसपास और जिनको नोलेज आना वो के एक्वीरियम सुन्दर है वो यूँ देखते हैं मतलब कोई बंदा उनको लाइट के निच्छे हो जाना है या फिर मापको एक डिदा वर इधर हो इसे यह जो है यहां पर सोच रहा हूं यह मुझे बताना कि यहां पर मैं एक्वेरियम से रखों या फिर यहां पर अपना एक स्टूडियो टैप बढ़ाओ वो सब करके बताना तो इसी के साथ हमारे लोग खतम होता है आज के लोग में कैसा लगा आपको लोग और कैसा अच्छा लगा तो लाइक करें नहीं लगा तो बिस्वाइक ऑप्शन भी है और जादा तर लाइक है कर देना पसंद आया तो और अब कई सारी वीडियो अपने आने वाली है साथ के साथ कल जैसे इसकी देए वीडियो आएगी थौर की डाइट की और तो अब जल्दी से जल्दी इस वीडियो को शेयर करो जाब जादा लोग सब्सक्राइब कराऊ चैनल पे एक और बहुत बड़ा सप्राइज है थौर जैसे सप्राइज है वो भी आएगा जब आप फिफ्टी की वीडियो को कि हमारे सब्सक्राइबर्स हो जाएंगे अपनी 50K की फैमिली हो जाएगे तब मैं आपको बताओंगा कि वह क्या चीज है और तब ही रिवील होएगा वह सप्राइज बहुत अच्छा सप्राइज होगा कुछ नई चीज आ सकती है अपने घर में हीट मैंने दे दिया है तो इ